माता के सभी भक्तों को कैसे हो आप सब। आशा करती हूँ कि सभी जो हैं सुरक्षित ही हैं और माँ जगत जननी माँ अम्बे की कृपा सभी के ऊपर बनी हुई है। तो आप सभी के प्यार से और माँ के आशीर्वाद से फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गई हूँ। और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें हम जानेंगे, जैसे कि बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल रहता है, गुप्त नवरात्रि चल रही होती है और गुप्त नवरात्रि के समय पे की जाने वाली पूजा क्या फल हमें देती है, या अनजाने में हमसे इन दिनों में पूजा हो जाती है या हमें पता ही नहीं होता है कि गुप्त नवरात्रि चल रही है या माता के कोई शुभ दिन हमारे लिए आ रहे हैं, तो उन दिनों में अगर अनजाने में भूल वक्त भी हम कोई पूजा अर्चना कर लेते हैं तो उसका हमें क्या बेनिफिट होता है, क्या फ़ायदा होता है, क्या लाभ होते हैं। बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल रहता होगा। तो आज की जो वीडियो है उसमें ही है कि आपको अगर आप भी गुप्त नवरात्रि की पूजा अर्चना सिंपल तरीके से कर रहे हो, आप चाहते हो कि माँ जगत जननी माँ अम्बे की कृपा आपके ऊपर हो और माता रानी का आशीर्वाद आपको हो, ताकि आपके घर में सुख समृद्धि धन धान्य की खूब बरकत हो और घर में हमेशा ही शांति बनी रहे, तो आपको जो भी आप पूजा पाठ करते हैं गुप्त नवरात्रि में उसका क्या लाभ आपको होता है। कभी-कभी ऐसे भी दिन होते हैं क्योंकि सारे दिन एक से भी नहीं होती है, वक्त जो है वो बदलता है, वक्त की सुई घूमती है और फिर आकर वही वक्त पे आकर खड़ी हो जाती है। दिन जो है वो बहुत बलवान होते हैं, दिनों का बहुत बड़ा महत्व होता है। जैसे कि हम जब बच्चा पैदा होता है तो उस दिन का मुहूर्त भी हम देखते हैं, उस दिन का हम शुभ मुहूर्त शुभ घड़ी भी देखते हैं, बच्चे के ऊपर कौन सी दशा चल रही है, क्या इस समय बच्चे के ऊपर दशा है और हमें क्या उपाय करने चाहिए, सगनी है या गनमूलों में पैदा हुआ हुआ है, तो ये सारी चीज़ें हम देखते हैं। इसी तरह से जब हम गुप्त नवरात्रि की पूजा करते हैं तो सभी लोगों के मन में ये भी बहुत बड़ा सवाल उत्पन्न होता है कि हम जब भी पूजा अर्चना करते हैं तो उसका हमें क्या लाभ होता है। लाभ के लिए कभी भी कोई भी पूजा अर्चना नहीं की जाती है। हम अपने मन की शांति के लिए और हम अपने माता रानी से, अपने भगवान से, अपने इष्ट से लगन लगाने के लिए पूजा करते हैं, ताकि हमारा मन और तन जो है उनके दर्शनों के लिए और उनके सेवा में हमेशा ही लगा रहे। हमारे मन में किसी भी तरह का कोई भी स्वार्थ ना रहे, हमारा मन जो है प्रभु के श्री चरणों में ही अर्पित रहे और इसी कामना से हम पूजा करते हैं। पर जब घर गृहस्थी की बात आती है, घर में सुख शांति समृद्धि हर कोई चाहता है कि हमारे घर में हर तरफ से सुख आए, दरिद्रता का नाश हो, घर में जो है माँ लक्ष्मी की भी कृपा हो और जो है घर के अंदर लड़ाई झगड़ा कलह कलेश ये सब के सब ख़त्म हो जाए और कारोबार में भी उन्नति हो। तो अगर आप भी माँ दुर्गा की साधना गुप्त नवरात्रि में करते हैं या पूजा अर्चना करते हैं तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको सुबह शाम जो है दुर्गा सप्तशती का पाठ करना है। इस पाठ के अंदर इतनी ताकत है कि आपकी समस्त जो दुख हैं, समस्त जो रोग हैं या समस्त जो बीमारियां, दुख दर्द आ रहे हैं आपके सामने, वो सभी के सब माँ दुर्गा की कृपा से हर लिए जाएंगे और आपके घर में भी सुख शांति समृद्धि आएगी। माता रानी के रूपों की जब हम पूजा अर्चना करते हैं, पाठ पूजा करते हैं, सभी की सभी देवियों का हमें जो है आशीर्वाद प्राप्त होता है और माता की कृपा जिस पर हो जाती है उसको जो है हर चीज़ की अपने आप ही कामना जो है उसकी पूर्ण होने लग जाती है। मनोकामना पूर्ण होती है, इच्छा पूर्ति होती है, घर की सुख शांति समृद्धि मिलती है, घर के अंदर जो है कलह कलेश घटता है, घर में दरिद्रता का नाश होता है, घर के बच्चे आज्ञाकारी होते हैं, घर में सुख शांति समृद्धि आती है। अब बात करेंगे कि पूजा अर्चना हमें कैसे करनी है। जैसे कि आप सुबह की रोज जोत लगाते हो, माता की दीपक लगाते हो और आपने जैसे ही आप पूजा अर्चना जैसे दुर्गा सप्तशती का पाठ कर रहे हो, उस पाठ के बाद आपको जो है दुर्गा चालीसा का पाठ सात बार जरूर करना है। इन दिनों पे अगर आप जितना हो सके उतना भक्ति करेंगे या कोई भी माता का निवारण मंत्र या कोई भी मंत्र का अगर आप जाप करते हो, गुरु मंत्र का जाप करते हो, कोई ऐसा मंत्र आपको दिया गया हो या आपने खुद उस मंत्र का जीवन में आधार बना लिया हो, तो उस मंत्र का जितना हो सके उतना गुणगान करेंगे तो आपका कार्य भगवान और माता रानी की कृपा से, आपके इष्ट की कृपा से पूर्ण होगा और घर के अंदर हमेशा ही सुख शांति आएगी और आपकी हर मनोरथ पूरे होते हैं, हर तरह की मनोकामनाएं माँ दुर्गा पूर्ण करती है। जब भी हम कोई भी पूजा पाठ करते हैं या माता के लिए हम अपने मन में ध्यान लगाते हैं और सोचते हैं कि हे माँ जगत जननी, मेरी ये मनोकामना है या मेरी ये इच्छा है, मेरा ये शौक़ है, मेरे को ये नौकरी चाहिए या मेरे को इस तरह की मनवांछित वर चाहिए, तो सारी की सारी मनोकामनाएं इन दिनों पे माता रानी से आप पूर्ण करवा सकते हो। तो आपको दुर्गा सप्तशती का पाठ सुबह शाम करना शुरू कर दीजिए, समस्त मनोकामनाएं आपकी पूर्ण हो जाएगी। ये छोटी सी जानकारी आपके लिए बहुत अनिवार्य थी। तो आशा करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और माँ के इस प्यारे चैनल को भी ज़रूर Subscribe करें। चलिए, जय माता।